तो आज हम बनाते हैं बाजू का डिजाइन ये बाजू का कपड़ा इसरे मैंने 4 thu n कपड़ा में फॉल्ड कर लिया हैं जब भाजू की कप्र करते हैं तो कपड़ फॉल लेermें फॉल्ड होना चाहिए बाजू की जो लंबाई तियार यहां से तीन इंच मैंने डाउन किया है और जो मोरी है वह साथे पांच इंच तियार है तो मैंने ची इंच लिया है अब हम बाद्जु की कटिंग करते हैं जैसे जैसे हमने निशान लगाए थे वैसे वैसे हमने कटिंग करने हैं अगर आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें फ्रन्ट दो लेयर को उठातर हमने पोने इंच की काट डालनी है बाद्जु की कटिंग हो चुकी है अब हमें डिजाइन पनाने के लिए बाद्जु के सेंटर से दोनों बाद्जु की हमने कटिंग करनी है ये हमारे चार पार्ट अलग अलग कट कर हो गए है अब लुपी बनाने के लिए मैंने ये कपड़ा लिया है इसकी चोड़ाई पोने दो इंच है पहले हमने कपड़े को इस तरह हलका सा फोल्ड करना है फिर इदर से भी फोल्ड करना है और इस तरह करके हमने यहां किनारी पे हमने सलाई लगानी है यह लुपी के दूसरी तरह पे हमने किनारी पे सलाई लगा लेने हैं अब हमने तीन इंच के लंबे इसके टुकड़े बनाने हैं सारी लुपियों की मैंने कटिंग कर लिया है अब हमने बार्जु की एक लेयर को उठाना है और इस तरह हमने डिजाइन बनाना है तो हमने फट्टी मोडनी है थोड़ा हलका सा फोल्ड करके फिर हमने फिर थोड़ा फोल्ड करना है और इस तरह बार्जु में हमने सिलाई लगा देनी है अब बार्जु की दूसरी लेयर में भी जहां से हमने सेंटर में कटिंग करी थी हल्का सा फोल्ड करना है और फिर थोड़ा ओर फोल्ड करके इस तरह हमने कच्ची से लाई लगा लेनी है इस तरह अकबार का एक टुकड़ा लेना और इसको डबल कर लेना है तो जितनी बाज्यू की लंबाई है उतनी ही इस अकबार के टुकड़े की लंबाई होनी चाहिए बाज्यू को हमने अकबार के टुकड़े पे अच्छे से सेट कर लिया है अब हमने इस तरह एक लुपी को उठाना है और इस तरह हमने तिर्ची लुपिया लगानी है इस तरह करके हमने तिर्ची लुपी लगानी है तो अब हमने यहां से सिलाई करनी है है इस तरह लुपी को ठाते जाना है, हमने तिच्छी शेप में लुपीयों को लगाना है लुपी को ठाते जाना है अब बाज्यू के इस साइड हमने अच्छी तरह लुपी को सेट करके सिलाई लगा लेनी है लुपीयों लग चुकी है, अब हमने बाज्यू की फ्रेंट से फट्टी को फोल्ड करना है अलका से फोल्ड करके फिर इस तरह फोल्ड करके हमने कच्छा टांका लगाना है अब यह जो अकवार का टुकडा हमने लगाया था इसको हमने निकाल देना है अब हमने लुपियों के दोनों तरफ एक एक तांका और लगाना है ताकि लुपी है जो वो अच्छे से फट्टी हो जाए अब दूसरी तरफ भी हमने टांका लगाना है इदर मोटे वाली साइड भी मैंने एक लुपी को अटैच कर दिया ताकि जब हम बाज्यों लगाते हैं तो हमें बाज्यों लगाते हैं तो हमें बाज्यों आने में असानी हो बाज्यों का डिजाइन बन कर त्यार हो चुका है अगर आपको मेरी वीडियों अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें तेक्स फूलोगी